नमो नमः मित्रों, तो आज मैं आपके लिए एक जानकारी लेकर उपस्थित हूँ कि इससे पहले मैं एक वीडियो बनाया था Nalandaopenuniversity Admition के लिए। तो जो आपका ओपन से एडमिशन होता है उसमें आपका कोई भी मतलब रेगुलर ऐसा कुछ नहीं है। तो उसके लिए एक वीडियो मैं जारी किया था जिसमें कुछ डेट निर्धारित था जो कि लास्ट हो चुका था, लेकिन अभी भी उसका फिर से डेट मतलब उसका जारी किया गया है, जिसमें आप फिर से अभी भी टाइम है, आप यदि Nalandaopenuniversity में एडमिशन करना चाहते हैं, वहाँ से यदि आप एमए करना चाहते हैं या और कोर्स करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पर मैं कुछ जानकारी और उसके साथ कुछ यहाँ पर मैं डेट, उसका वेबसाइट, कुछ ऐसी बातें आपको मैं बता सकता हूँ। ठीक है, तो आप मेरे लिंक को यदि शेयर नहीं किए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो वहाँ सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद आगे नेक्स्ट वीडियो आपके साथ मिल सकता है। चलिए तो हम चलेंगे सबसे पहले यहाँ पर मैं आपकी जानकारी की तरफ। सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे तो डालेंगे Nalanda Open University, Nalanda, Nalandaopenuniversity मैं यहाँ पर सर्च किया। सर्च करते ही यहाँ पर कुछ ऐसा फेस आएगा तो उसको मैं ओपन करूँगा। चलिए थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर देख लीजिए नालंदा यहाँ पर लिखा हुआ है Nalandaopenuniversity, यहाँ पर मैं आपका इस तरह से आ गया। अब इसमें इस टाइप का फेस आएगा आपका, इसको आप बिल्कुल ऐसा देखेंगे। उसका एडमिशन करने का बिल्कुल सही तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। इससे पहले यदि आप वीडियो नहीं आपके पास है तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और अंदर जाइए और लिंक में वहाँ पर मैं दिया गया है, आपको यहाँ वहाँ मिल जाएगा। बिल्कुल कैसे फॉर्म फिलअप किया जाए, उसके बाद कैसे उसका मतलब रजिस्ट्रेशन किया जाए, कैसे फॉर्म, फॉर्म ओपन किया जाए, मतलब सारा एक एक डिटेल, डिटेल आपको वहाँ पर मैं दिया गया है। तो मैं यहाँ पर दिखाऊँ आपको कैसे आप इसको देख सकते हैं कि कब तक डेट है, कब तक क्या है। तो यहाँ पर आएंगे आप, बिल्कुल आपका यहाँ पर मैं सारी, सारी जानकारी दी गई है यहाँ पर मैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर मैं क्या करूँ, तो यहाँ देखिए इसमें भी बच-, लोग फंसते हैं कि भाई किसमें क्लिक करूँ मैं कि यहाँ पर मैं, मैं अपना फॉर्म, फॉर्म ओपन करूँ, कर सकूँ, किस पर क्लिक, क्लिक करूँ मैं जो कि मैं वहाँ पर मैं अपना देख सकूँ कि कब तक डेट है, कहाँ से मैं अपना, म, स्टूडेंट का लॉगिन कहाँ से होगा, कहाँ से मैं अपना वेबसाइट चेक कर सकता हूँ, कहाँ मैं, म, क्या रजिस्ट्रेशन कर सकता हूँ, कहाँ मैं फॉर्म फिलअप कर सकता हूँ। ये बहुत सारी जानकारियाँ लोगों को चाहिए। तो ये मैं यही आप लोगों के लिए एक जानकारी लेकर उपस्थित हूँ। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारी बातें दी गई है, एग्जामिनेशन, अ, प्रोग्राम इत्यादि यहाँ दिया गया है। नेक्स्ट में देखें आप click here, uh, for online admission, यहाँ पर लिखा गया है 2021-22। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके साथ यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस, इंटरफेस आएगा और इसको आप देखेंगे। जैसे ही हम इसको देखेंगे और नीचे चलेंगे, अब देखिए आप यहाँ डायरेक्ट खोलेंगे, खोलते ही, आपको दूसरे में जाएंगे, दूसरे साइड पर जाएंगे, दूसरे चीज़ में जाएंगे तो आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आपको यहाँ पर मैं बिल्कुल आपको यहाँ से मिल जाएगा। ऐसे मैं आपको दिखाऊंगा कि कहाँ पर मैं शो करता रहता है कि कब तक डेट है, कब तक डेट है, कब तक एग्जाम, मतलब फॉर्म भरने का डेट है।
तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ मैं आपको बताऊँ, यदि आप एडमिशन नहीं किए हैं और आप करना चाह रहे हैं तो आपको क्या करना है, बिल्कुल आपको यहाँ पर देख लीजिए न्यू एडमिशन, ओके। अब यहाँ पर मैं न्यू एडमिशन यदि आप करना चाह रहे हैं तो न्यू एडमिशन आप यहाँ से करेंगे। उसके बाद यदि आपको री मतलब रजिस्ट्रेशन करना है तो आप यहाँ री रजिस्ट्रेशन करेंगे। यदि आप चाह रहे हैं कि अभी डेट है और आप फिर चाह रहे हैं कि मतलब एडमिशन मैं लूँ एमए में या किसी और चीज़ में, तो आप यहाँ पर मैं ओपन में यहाँ पर मैं न्यू एडमिशन में करें, क्लिक करेंगे तो उसमें बहुत सारी जानकारी आएगी। यहाँ पर मैं इसका एक बिल्कुल मैं आपके लिए एक वीडियो बनाया हूँ जिसमें कैसे किया जाएगा, कैसे एप्लीकेशन किया जाएगा, कैसे फिल किया जाएगा, कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, कैसे फॉर्म फिलअप किया जाएगा, बिल्कुल एक एक पॉइंट मैं उसमें वीडियो में कर चुका हूँ। वीडियो आपको मिल जाएगा, मैं लिंक नीचे वहाँ जा करके। तो चलिए आपको मैं दिखा दूँ, यहाँ पर देख लिए बात, यहाँ पर मैं इंटर एप्लीकेशन नंबर, या आप यहाँ यदि पहले से एडमिशन किए हैं तो आपको यहाँ पर इंटर एप्लीकेशन नंबर करना है और पासवर्ड देना है, बिल्कुल आपका खुल जाएगा। यदि आपने पासवर्ड भूल भी गया तो यहाँ पर मैं फॉरगॉट यहाँ पर मैं करके के बाद आपका पासवर्ड मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको मैं बता दूं, यदि आप न्यू एडमिशन करना चाहते हैं तो यहाँ न्यू एप्लीकेशन मतलब न्यू एप्लीकेशन यहाँ पर करके आप न्यू अकाउंट बना सकते हैं। न्यू अकाउंट बनाने के बाद फिर उसका प्रोसेस होगा। चलिए तो मैं आप फिर आपको बता दूं यहाँ पर मैं कि ये बात बन गई, आप देख लिए। मैं इसके लिए मैं इसमें फिर नहीं बताना चाहता हूँ, मैं नेक्स्ट वीडियो, इससे पहले का वीडियो जो है उसमें आप जाकर के देख लेंगे कि कैसे फॉर्म फिलअप किया जाएगा। चलिए मैं बैक चलूँ थोड़ा सा, यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि थोड़ा सा बैक जा करके कि अब क्या क्या होगा। यहाँ पर देखिए आप यहाँ न्यू एडमिशन के लिए बात समझ गए। अब यहाँ ये हो गया, यदि आप एडमिशन कर लिए हैं तो एडमिशन करने के बाद यदि आपको ये लग रहा है कि जब हो जाता है रजिस्ट्रेशन सारा फिलअप हो जाता है आपका और पासवर्ड भेज दिया जाता है मतलब स्कूल के माध्यम से और यूनिवर्सिटी के माध्यम से पासवर्ड भेज दिया जाता है और पासवर्ड के साथ आपका जो भी मतलब आईडी है आपका या रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपका भेजेगा वहाँ से। तो उसके बाद आप यहाँ से और लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड जो भी जानकारी है आप यहाँ से निकाल सकते हैं। और एडमिट कार्ड हुआ, आईडी कार्ड हुआ, एप्लीकेशन स्लिप हुआ, जो भी आपकी जानकारी है यहाँ से आप ले सकते हैं। कहाँ से? तो स्टूडेंट लॉगिन में यहाँ पर जाकर के आप क्लिक करेंगे, स्टूडेंट लॉगिन में क्लिक करेंगे तो आपको सारी की सारी जानकारी मिल गई जाएगी। तो इसमें मैं किया था अभी तो मेरा भी आ गया है। तो यहाँ पर मैं आप बिल्कुल अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद रजिस्ट्रेशन नंबर मतलब जो वो भेजेगा आपको कुछ दिन के एडमिशन कुछ दिनों बाद आप जब वो भेजेगा आपके ईमेल पर में, तो वह रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ डालेंगे। उसके बाद पासवर्ड में आपने जो फॉर्म फिलअप करते समय पासवर्ड बनाया उस पासवर्ड को यहाँ पर मैं आप डालेंगे या लॉगिन करेंगे तो आप बिल्कुल आपका खुल जाएगा। तो मैं चलूँ अब बैक यहाँ से, अब यहाँ पर बताऊँ आपको कि अब ये सारी जानकारी हो गई। अब मैं आपको बताऊं कि भाई कहाँ देखूं मैं कि कब तक डेट है एमए का या ओपन का कोई भी चीज़। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं, यहाँ कुछ जानकारी दी गई है, ठीक है। उसके बाद ये आप सब देख रहे हैं। उसके बाद ये भी आप सब देख रहे हैं। अब दिखाऊं, यहाँ पर जैसे ही आप ओपन करेंगे, ओपन करते ही आपको यहाँ पर मिल जाएगा बिल्कुल कि यदि बचा हुआ है डेट तो admission in first year form session 2021-22, ठीक है, टिल 23/12/2021। ओके, मतलब यह क्या हो गया है, तो जो भी डेट ख़त्म हुआ हो गया था, लास्ट हो गया था, उसका फिर से रोक दिया गया और फिर से नेक्स्ट आपको 23/12, मतलब 23 दिसंबर, अभी दिसंबर चल रहा है, आज आपका 12 तारीख है और बारह दस मतलब <clears throat> बारह के बाद अभी 23 तारीख तक बचा हुआ है, 23 तारीख तक अभी भर सकते हैं आप। फिर इसके बाद आपका लगता है कि लास्ट चांस है, यदि आप भरना चाहेंगे तो भरेंगे, तो फिर नेक्स्ट सेशन में होगा आपका। चलिए, तो ये आपका 21-22 का सेशन है, तो इस 21-22 का सेशन में आपको यहाँ पर में 23 तारीख तक आप फॉर्म फिल फिलअप कर सकते हैं। ओके, तो ये जानकारी मैं बत-, इसलिए बताया कि जो भी व्यक्ति इसमें से मतलब बच गए, मतलब करना चाह रहे थे कि वह मैं मुझे करना है और आप नहीं कर पाए, मतलब आप किसी कारणवश नहीं कर पाए और आपको ओपन से एमए या और कुछ करना है, तो आप यहाँ से बिल्कुल कर सकते हैं। अभी भी डेट बचा हुआ है, 23 तारीख तक बचा हुआ है डेट, 23 दिसंबर 2021 तक अभी इसका एडमिशन बचा हुआ है। तो मैं इसी जानकारी के लिए आपके साथ जुड़ा कि थोड़ा सा बता दूं। चलिए फिर हम इसी तरह की जानकारी लेकर उपस्थित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। न, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको सीटेट से संबंधित या जो भी किसी स्टेट से संबंधित या जो भी छोटी छोटी जानकारी होगी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। चलिए ओके, धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।